जय हिंद साथियों, आज हम इस वीडियो में लोकसभा से संबंधित प्रश्नों के बारे में बात करेंगे जो आपकी आने वाली सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें। गाइस, जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें रोजाना ऐसी वीडियो को देखने के लिए। आपका सवाल नंबर एक है, जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन को क्या कहा जाता है? आपका आंसर है, जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन को लोकसभा कहा जाता है। आपका दूसरा सवाल है, संविधान में लोकसभा के सदस्यों की मूल संख्या क्या होती है? आपका आंसर है, संविधान में लोकसभा के सदस्यों की मूल संख्या पाँच सौ बावन होती है। आपका अगला सवाल है, वर्तमान में लोकसभा में कुल कितने सदस्य हैं? आपका आंसर है, वर्तमान में लोकसभा में कुल पाँच सौ पैंतालीस सदस्य हैं। गाइज, हर वीडियो में हम आपको कुछ न कुछ रोचक जानकारी जरूर देंगे। आपका अगला सवाल है, राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने प्रतिनिधियों को लोकसभा में नॉमिनेट कर सकता है? आपका आंसर है, राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय के दो प्रतिनिधियों को लोकसभा में नॉमिनेट कर सकता है। आपका अगला सवाल है, लोकसभा में किस आधार पर सीटें बांटी जाती है? आपका आंसर है, लोकसभा में जनसंख्या के आधार पर सीटें बांटी जाती है। आपका अगला सवाल है, वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों को किस आधार पर आवंटन किया जाता है? आपका आंसर है, वर्तमान लोकसभा में उन्नीस सौ इकहत्तर के जनगणना पर राज्य के लिए स्थानों को आवंटन किया जाता है। आपका अगला सवाल है, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? आपका आंसर है, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र पच्चीस होनी चाहिए। आपका अगला सवाल है, कौन सा राज्य सबसे ज्यादा प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? आपका आंसर है, उत्तर प्रदेश राज्य सबसे ज्यादा प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र कौन सा है? आपका आंसर है, उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र महाराष्ट्र राज्य से है। आपका अगला सवाल है, लोकसभा का नेता कौन होता है? आपका आंसर है, लोकसभा का नेता भारत का प्रधानमंत्री होता है। आपका अगला सवाल है, लोकसभा में कम से कम एक वर्ष में कितने सत्र जरूरी होते हैं? आपका आंसर है, लोकसभा में कम से कम एक वर्ष में दो सत्र जरूरी होते हैं। आपका अगला सवाल है, लोकसभा को कौन भंग कर सकता है? आपका आंसर है, लोकसभा को भारत का राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के सलाह पर भंग कर सकता है। गाइज, इस वीडियो में जितने भी प्रश्न दिए हैं ये सभी प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं।
आपका अगला सवाल है, वित्तीय बिल किस सदन में पास किया जाता है? आपका आंसर है वित्तीय बिल लोकसभा सदन में पास किया जाता है। आपका अगला सवाल है, अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? आपका आंसर है अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा सदन में लाया जाता है। आपका अगला सवाल है, बजट किसके द्वारा पास किया जाता है? आपका आंसर है बजट लोकसभा के स्पीकर के द्वारा पास किया जाता है। आपका अगला सवाल है, स्थायी लोकसभा अध्यक्ष को क्या कहा जाता है? आपका आंसर है स्थायी लोकसभा अध्यक्ष को प्रोटेम स्पीकर कहा जाता है। आपका अगला सवाल है, प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? आपका आंसर है प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। आपका अगला सवाल है, किस विधेयक को केवल लोकसभा में ही पास किया जाता है? आपका आंसर है वित्त विधेयक को केवल लोकसभा में ही पास किया जाता है। आपका अगला सवाल है, मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? आपका आंसर है मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। गाइज, यह वीडियो का लास्ट प्रश्न है। आपका प्रश्न है, किसी अवस्था में संसद लोकसभा के कार्यकाल को बढ़ा सकता है? आपका आंसर है आपातकाल की स्थिति में संसद लोकसभा के कार्यकाल को बढ़ा सकता है। गाइज, अगर आपको यह वीडियो वास्तव में अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए रोजाना ऐसी वीडियो को देखने के लिए। गाइज, फिर मिलेंगे हम किसी और वीडियो को लेकर, तब तक आप मुझे इजाजत दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।